नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज बात फिल्म मस्का के बारे में। मस्का नेटफ्लिक्स ओरिजिनल्स की मूवी है, डायरेक्टर है नीरज उदवानी और नीरज उदवानी का ये डायरेक्टोरियल डेब्यू है। दोस्तों इस फिल्म में जो सबसे खास या खूबसूरत बात लगी मुझे वो एक नहीं दो है। पहली बात तो मनीषा कोइराला को स्क्रीन पर देखना काफ़ी अच्छा लगता है। मनीषा कोइराला बेहतरीन अभिनेत्री हैं और जितनी भी देर ये यहाँ दिखती हैं आपको बहुत आकर्षित करती हैं। और दूसरी बात जो मुझे तो ख़ास तौर पे बहुत अच्छी लगी, हो सकता है आपको भी अच्छी लगे, वो ये कि यहाँ अलग अलग तरह के डिशेज़ बहुत दिखाए गए हैं और चूँकि खाने पीने का मुझे बड़ा ज़्यादा शौक़ है तो मुझे तो ये बहुत ही अच्छा लगा। दोस्तों यहाँ कहानी है एक युवा लड़के रूमी की। रूमी की भूमिका में आप देखते हैं Prit Kamani को। रूमी की एक दुविधा है, रूमी अपने जीवन में कुछ और करना चाहता है लेकिन जो उनकी माँ है डेजी, वो उनके से कुछ और उम्मीद रखती है। डेजी यानी मनीषा कोइराला ये चाहती हैं कि रूमी अपने परिवार के बिजनेस को आगे बढ़ाए। इनका एक ईरानी कैफ़े है जो करीब सौ साल पुराना है और इस कैफ़े के जिम्मेदारी अब वो रूमी को देना चाहती हैं। वो चाहती हैं कि जो उनके पति थे रूसी यानी जावेद जाफरी, उन्होंने जिस तरह से इस कैफ़े को आगे बढ़ाया था उसकी लेगेसी को कहिए, उसकी परंपरा को रूमी अब आगे बढ़ाए। और रूमी यानी कि Prit Kamani, उनके सपने अलग हैं। उनको लगता है कि उनको फिल्म में अभिनेता बनना चाहिए, यही उनका सपना है और इसके लिए वो फिर फिल्म का कोर्स करते हैं, कर तरह तरह की कोशिशें करते हैं और एक वक्त आता है जब वो कैफ़े बेचने तक के लिए तैयार हो जाते हैं। उसके बाद क्या होता है, इनके परिवार का कॉन्फ्लिक्ट किस तरह से आगे बढ़ता है, ये सब चीज़ें तो आप सीरीज़ में ही देखेंगे। लेकिन यदि बात करें प्रेजेंटेशन की तो दोस्तों ये कहानी आपको रूमी के इर्द गिर्द ही लगती है, लेकिन एक वक्त आता है जब रूमी के कन्फ्यूज़न को लेकर के आप थोड़ा सा बोर होने लगते हैं या आपको एक टाइप जैसा लगने लगता है। जो दूसरा कैरेक्टर है डेजी का यानी मनीषा कोइराला का, वो कैरेक्टर आपको ज़्यादा आकर्षित करता है, ज़्यादा अच्छे से डेवलप किया हुआ सा लगता है। दोस्तों ये कहानी जिस तरह की थी इसमें कई आयाम हो सकते थे, कई तरह से इसको विस्तार दिया जा सकता था। जैसे कि जो परिवार का कॉन्फ्लिक्ट है माँ बेटे का, उसको थोड़ा सा विस्तार से दिखाया जा सकता था, या फिर जो एक युवा लड़का फिल्म में जाना चाहता है, अभिनय के क्षेत्र में हाथ आजमाना चाहता है, उसको किस तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, क्या उसका स्ट्रगल होता है, उसको थोड़ा आप अच्छे से दिखा सकते थे। हालांकि थोड़ा बहुत यहाँ दिखाने की कोशिश की गई है। या फिर जो पारसी समुदाय के लोग हैं, जो उनकी लेगेसी रही है, जो उनकी विरासत रही है, या उनका जो योगदान है, या अभी जो उनका स्ट्रगल है, उसको भी थोड़ा डिटेल से दिखाया जा सकता था। लेकिन यहाँ इस फिल्म में ऐसा कुछ नहीं है। एक सीधी सीधी कहानी चलती है रूमी की और उनकी माँ की, और एक जगह पे जाके ख़त्म हो जाती है। कहानी भी ऐसी कि जब जब ये कहानी शुरू होती है, थोड़ी देर आगे बढ़ती है, आपको पूरा ही पता चल जाता है कि आखिर तक में क्या होने वाला है। बात यदि आप करें अभिनय की, तो जैसा मैंने कहा मनीषा कोइराला ने बहुत ही शानदार अभिनय किया है। यहाँ जावेद जाफरी यहाँ अलग अलग समय पे एक तरह से कहिए प्रकट हो जाते हैं और जितनी भी देर वो आते हैं बहुत बेहतरीन उन्होंने अभिनय किया है। और ख़ास करके जो पारसी लहजे में बोलने का उनका अंदाज़ है वो बहुत ज़्यादा आपको प्रभावित करता है। इसके अलावा Prit Kamani अपनी जगह पे ठीक दिखे हैं, मल्लिका की भूमिका में है Nikita Dutta या परसिस बनी है Shirley Setia, ये भी ठीक है। और जो छोटे मोटे कलाकार आपको एक दो दृश्य में दिखते हैं वो भी अपनी जगह पर फिट बैठे हुए हैं। सिनेमेटोग्राफी बहुत ही अच्छी है, बैकग्राउंड म्यूजिक और स्कोर भी ठीक ठाक है। दोस्तों, यदि आपका ईरानी कैफ़े से या बन मस्के से कोई लगाव है, आप मुंबई में रहते हैं या फिर आप अभी लॉकडाउन में घर में बैठे हैं और आपको टाइम पास के लिए कुछ देखना है तो मस्का फिल्म आप एक बार देख सकते हैं। रेटिंग की बात करें तो इस फिल्म को पाँच में से तीन अंक देना ठीक रहेगा। तो दोस्तों, फिल्म मस्का के बारे में आज इतनी ही चर्चा। आगे किसी और ऐप, किसी और सीरीज, किसी और हॉट टॉपिक को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक देखिए आप मेरे वीडियोस, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया अब तक तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। यदि अभी अभी सब्सक्राइब किया है तो बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल भी प्रेस करिएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।